तो दोस्तों इस वीडियो में जानेंगे lorinol 10 mg tablet के बारे में। ये जानेंगे कि ये दवा किस टाइप की होती है, इस दवा का यूज कब किया जाता है, इसकी क्या डोज होती है, कितने दिन तक लेनी चाहिए, क्या साइड इफेक्ट इसके होते हैं, क्या इसको लेने के बाद प्रॉब्लम वापस आएगी या नहीं आएगी, सब कुछ जानेंगे, वीडियो पूरा देखिएगा। तो भैया lorinol एक ब्रांड आता है माइक्रो कंपनी का, ये इसके अंदर आता है loratadine 10 mg में। तो loratadine को समझेंगे, lorinol ब्रांड नेम होता है, माइक्रो कंपनी का है। अब देखिए loratadine में ना कई सारी और भी कंपनियां बनाती है। अगर आपको ये lorinol नहीं मिले तो आप दूसरी कंपनी का ले सकते हैं, अच्छी कंपनी का होना चाहिए। तो इसका जो यूज है ना दोस्तों, ये बड़े लोगों में ही ज़्यादातर किया जाता है, यानी 12-13 साल से बड़े एज का व्यक्ति इसका यूज करता है। तो महिला भी करती है, पुरुष व्यक्ति भी करते हैं, हर कोई कर सकता है। तो 10 mg में भी आता है, 5 mg में भी वैसे आता है, बच्चों में चलता है, लेकिन बच्चों में ये कम ही चलता है। loratadine बड़े लोगों में चलता है। वहाँ पर और दूसरी कैटेगरी की दवाइयाँ आती है तो वो दी जाती है और दे सकते हैं, लेकिन कम ही चलता है। loratadine बड़े लोगों में ज़्यादातर देखा गया। अब भाई ये होता क्या है, तो पहले प्राइस जान लेते हैं। देखिए अगर lorinol ब्रांड की बात करूं तो एक पत्ते के अंदर 15 टेबलेट आती है और 15 टेबलेट करीब करीब एक सौ साठ, एक सौ पचास रुपये के आसपास आपको ये केमिस्ट स्टोर पर मिल जाएगी। तो ये स्किन स्पेशलिस्ट डॉक्टर जो होते हैं स्किन के, वो प्रिस्क्राइब करते हैं, फिजिशियन डॉक्टर भी कर सकते हैं, तो सेल्फ यूज नहीं करना है। अब समझते हैं। तो भैया loratadine एक एंटी हिस्टामिन सॉल्ट होता है। अब ये क्या होता है दोस्तों, बॉडी के अंदर एक केमिकल मैसेंजर होता है हिस्टामिन। तो हिस्टामिन एक केमिकल मैसेंजर होता है जो बॉडी के अंदर एलर्जी को प्रोड्यूस करता है। उस हिस्टामिन नाम के केमिकल मैसेंजर को ब्लॉक कर देता है, जिस, जिसको हम कहते हैं एंटी हिस्टामिन, यानी उसको बनने से रोक देता है। और उसको बनना रोकना इसलिए जरूरी होता है क्योंकि दोस्तों बॉडी के अंदर ना कई तरह की एलर्जी का जिम्मेदार हिस्टामिन ही होता है। जैसे कि आँख से पानी आ रहा है, आपके नाक से पानी आ रहा है, आपके कोई इरिटेशन हो रही है, ठीक है, आपकी कोई ईचिंग चल रही है, बहुत ज़्यादा ईचिंग आती है बॉडी में, पूरी बॉडी में आती है या कुछ पार्ट्स में आती है, पाँव में, हाथ में, कहीं पर भी अगर ईचिंग आ रही है तो वो हिस्टामिन के कारण हो सकती है। दोस्तों ये प्रॉब्लम एक ऐसी प्रॉब्लम है जहाँ पर व्यक्ति को ज़्यादा खुजली करने पर व्यक्ति ज़्यादा प्रॉब्लम का शिकार बनता है, यानी ज़्यादा अगर खुजली करोगे तो खुजली बढ़ती जाएगी, कम नहीं होगी। तो वहाँ फिर ये देना पड़ता है। खुजली की प्रॉब्लम है या कोई रैशेज आ गए हैं स्किन के ऊपर, रेड रंग के रैशेज है, तो उसको भी कम करता है, लालिमा को कम करता है। या दोस्तों urticaria problem, ठीक है, पित्ती चुपड़ना, urticaria होती है ना, देखो पित्ती चुपड़ जाती है, वो हिस्टामिन के कारण भी हो सकती है, या कोई लीवर के ऊपर कोई इन्फेक्शन हो गया हो उसके कारण भी ऐसा हो सकता है। कई बार ये भी होता है कि कुछ दवाई लेने से वो रिएक्शन कर जाती है तो उसके कारण भी हो सकता है। तो urticaria के अंदर अलग अलग स्टेज होती है जहां पर ये दी जा सकती है।
तो urticaria में खुजली चलती है दोस्तों, रेसेस आ जाते हैं, बड़े बड़े फाले से ऊपर जाते हैं, जहाँ पर खुजली करते हैं वहाँ पर छोटी फुंसियाँ हो जाती है या फिर बड़े बड़े फाले हो जाते हैं, जैसा कि आप इस पिक्चर में देख रहे होंगे, इस इमेज में देख रहे होंगे। तो इस तरह की एलर्जी में ये चलती है, इचिंग को कम करती है, लालिमा को कम करती है और जो दाफड़ होते हैं, जो फाले होते हैं, उसको बनने से रोकती है। इसके साथ और भी दवाइयाँ डॉक्टर दे सकते हैं। तो एंटी हिस्टामिन शॉट होती है, एलर्जिक प्रॉब्लम में, स्किन से जुड़ी प्रॉब्लम में दी जाती है। अब बात करते हैं भाई कितने दिन तक चलती है, डोज क्या होती है। तो देखिए अगर 18 साल से ऊपर वाला व्यक्ति है तो वहाँ पर इसकी जो डोज होगी वो एक सुबह एक शाम होगी खाने के बाद, और करीब करीब एक हफ्ते तक और दो हफ्ते तक या एक महीने तक ये चले चलाई जा सकती है। तो कम से कम एक हफ्ता या दो हफ्ता तक ये देनी पड़ती है। सुबह शाम इसकी डोज लेनी पड़ती है, शाम की कोई साथ में कोई दूसरी टेबलेट भी दी जा सकती है। तो इस तरीके से चलती है। और प्रॉब्लम कम है तो एक टेबलेट रात को सोते समय भी डॉक्टर इसको दे सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर केस में सुबह शाम ही चलेगी। अब बात करते हैं भाई क्या साइड इफेक्ट होते हैं इसके। तो देखिए कई बार ये होता है कि लेने के बाद ना थकान महसूस होती है, ठीक है, इनडाइजेशन हो सकता है, गैस बन सकती है, या नोजिया हो सकता है, जी घबरा सकता है, और कब्ज बनना, और भी कई तरीके के साइड इफेक्ट इसके होते हैं लेने के बाद। वैसे कोई ज़्यादा गंभीर साइड इफेक्ट नहीं करती है, कोई कुछ व्यक्तियों में हो सकते हैं, अगर हो तो डॉक्टर्स को आप बता सकते हैं, या काम नहीं कर रही है तो आराम नहीं है तो डॉक्टर को वापस दिखाना चाहिए। तो दोस्तों संपूर्ण रिव्यू था loratadine या lorinol 10 mg tablet के बारे में। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।